ओम नमस्ते राम राम जी। अक्सर मैं बहुत बार अपनी वीडियोस में प्राणायाम के बारे में बताता रहता हूँ। जब भी कोई मेरी वीडियोस पावर बढ़ाने से रिलेटेड होती है तो भाई मैं प्राणायाम के बारे में बताता हूँ ज़्यादातर, क्योंकि जिस इंसान के अंदर बल है दिमाग और शरीर का, तो भाई वो अपनी बॉडी का निर्माण जैसा चाहे वैसा कर सकता है। अंदर बल होना ज़रूरी है, जो कि आता है प्राणायाम से, सबसे ज़्यादा प्राणायाम से आता है अंदर बल, जो कि हमारे देश में वर्षों से योद्धा, ऋषि मुनि, बड़े बड़े शक्तिशाली महान पुरुष, क्रांतिकारी सभी करते आए हैं प्राणायाम। प्राणायाम के फ़ायदे शरीर में ऊपर से लेकर नीचे तक के हैं। प्राणायाम के फ़ायदे तो खैर मैंने बहुत बार बताए हैं आप सबको, लेकिन बहुत सारे भाई कंफ्यूज है कि कौन सा प्राणायाम करे, कौन सा प्राणायाम शक्तिशाली है और सही तरीका क्या है प्राणायाम का। तो मेरे भाई आचार्य जी ने तीन से चार प्राणायाम बता रखे हैं, जिनमें से एक शक्तिशाली प्राणायाम मैं आपको बताऊंगा, पूरा प्रोसेस बताऊंगा, ध्यान से समझना और भाई सही तरीके से करना इस प्राणायाम को। सिर्फ ये अकेला प्राणायाम अगर आप तीन बार कर लेते हो, सिर्फ तीन बार, तो भाई आपको हफ्ते भर में अपने शरीर के बल शक्ति में फ़र्क दिख जाएगा, यहाँ तक कि बुद्धि में भी फ़र्क दिख जाएगा आपको अपनी। आपका दिल, जिगर, फेफड़े, नाड़ियाँ सबको एकदम शक्तिशाली बना देगा ये प्राणायाम धीरे धीरे। चलिए जानते हैं प्राणायाम के बारे में। प्राणायाम करने के लिए सबसे बढ़िया समय एक तो सुबह सूर्य उगने से पहले का होता है या फिर वर्कआउट एक्सरसाइज करने के तुरंत बाद का। तो अब आप निर्णय लो कि आपको कब करना है प्राणायाम। सबसे पहले हम इस तरह बैठ जाएंगे सुखासन में, फिर सांस को भीतर की ओर भरना है, जितना आप भर सकते हो उतना भर लो अंदर की तरफ। अब इसको रोक कर रखना है सांस को। जब ऐसी स्थिति हो जाए कि आपको घबराहट होनी शुरू हो जाए कि भाई अब तो छोड़ना ही पड़ेगा सांस को बाहर, तो सांस बाहर नहीं छोड़नी है बल्कि और अंदर लेने की कोशिश करनी है। इस तरह विपरीत दिशा में बल लगाना है, मतलब अंदर की ओर बल लगाना है, अंदर की ओर सांस को लेना है और ज़्यादा। इस तरह आप जितनी देर तक कर सकते हो उतनी देर तक सांस रोकने की कोशिश करनी है, एक मिनट से ऊपर रोकने की कोशिश करना। यह प्राणायाम कम से कम तीन बार करना होता है और बाकी आप धीरे धीरे बढ़ा सकते हो, मतलब कि तीन सेट करने हैं इस प्राणायाम के। ये स्थिति कहलाती है बाह्यम अभ्यंतर आक्षेपी प्राणायाम। इस प्राणायाम को करने में बहुत बल लगेगा, बहुत जोर लगेगा, लेकिन शरीर विशेष रूप से मजबूत और बलवान हो जाएगा। इसी प्राणायाम को कर करके ब्रह्मचारी अपने सीने पर पत्थर रखवा कर तुड़वा देते हैं, लोहे की जंजीरें तोड़ देते हैं, तो वो इस प्राणायाम का अभ्यास भी करते हैं। अपने आप को अंदर से मजबूत करने के लिए ये प्राणायाम किया जाता है। ये प्राणायाम आपके हर अंग को मजबूत करे। अब जान लेते हैं इस प्राणायाम के नियम, क्योंकि कोई भी खराब लाइफस्टाइल वाला, खराब दिनचर्या वाला बंदा इन प्राणायाम को नहीं कर सकता। कुछ चीज़ें हैं जिन चीज़ों का ध्यान रखना होता है अगर आप ये प्राणायाम करते हो तो। सबसे पहला नियम जो है, अगर आप कुछ भी गलत खाते हो, जैसे कि नॉन वेज या फिर फास्ट फूड, तला भुना, अधिक मिर्च मसाले वाली ये सब चीज़ें, ये सब अगर आप खाते हो तो भाई ये प्राणायाम आपकी बॉडी पे काम नहीं करेगा। आपको शुद्ध शाकाहारी रहना पड़ेगा, बढ़िया खाना पड़ेगा, देसी खाना पड़ेगा। दूसरा नियम है कि अगर आप हस्तमैथुन करोगे तब भी ये प्राणायाम आपकी बॉडी में काम नहीं करेगा, क्योंकि ये प्राणायाम सेक्सुअल एनर्जी के आधार पर ही है, उसके आधार पर ही आपके शरीर का बल बढ़ाएगा। उसको ही आप निकाल दोगे तो बल कहाँ से आएगा। बस ये दो नियम सबसे ज़रूरी है, इन दो नियमों का ध्यान रखना और भाई समय का ध्यान रखना। ये नहीं कि कभी भी कर रहे हो, सुबह सूर्य उगने से पहले या फिर वर्कआउट करने के तुरंत बाद, वो चाहे आप सुबह वर्कआउट करते हो या फिर बाद में, क्योंकि प्राणायाम का एक जो सबसे बड़ा फ़ायदा मैं बहुत कम बताया है मैंने, चलो वो भी इसी में रिकवर मतलब कवर कर लेता हूँ। प्राणायाम का एक जो सबसे बड़ा फ़ायदा होता है, जैसे कि हम वर्कआउट करते हैं, जिम करते हैं, तो हमारे मसल्स टिश्यू टूटते हैं ना, जो मसल्स के रेशे होते हैं वो फैल जाते हैं, टूट जाते हैं वर्कआउट करने से। तो वर्कआउट के बाद जब हम प्राणायाम करते हैं और प्राणायाम करने से जो शुद्ध ऑक्सीजन हमारी मसल्स में जाती है वो मसल्स को रिकवर करती है, और इस तरीके से रिकवर करती है कि मसल्स मजबूत बन जाती है, पहले से ज़्यादा मजबूत बन जाती है, जिससे आप अगली बार और ज़्यादा वर्कआउट कर पाते हो। प्राणायाम का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है, समझ रहे हो। इसलिए आप देखना ब्रह्मचारी जो होते हैं प्राणायाम करने वाले एक एक दो दो हज़ार दंड लगा लेते हैं, तो वो इसी विद्या से लगाते हैं। प्राणायाम से वो अपनी बॉडी को रिकवर करते हैं, मसल्स को रिकवर करते हैं। जिम वाले क्या करते हैं, वो सो सो कर अधिक प्रोटीन खा खा कर अपनी बॉडी को रिकवर करते हैं। प्राणायाम से जो रिकवरी आएगी ना, वो स्टेमिना बढ़ाएगी, इतना सा समझ लो बस। तो बस ये भाई प्राणायाम के कुछ फैक्ट थे, मैंने साफ सुथरे तरीके से आपको बता भी दिया कैसे करना है, क्या है, असली सबसे शक्तिशाली प्राणायाम बताया है, बहुत पावरफुल है। और भाई आशा करता हूँ आप करना शुरू कर दोगे कल से। अगली वीडियो किस पर चाहिए कमेंट करो। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, हर हर महादेव।